सरकार कह रही है इतिहास रच दी है। इतिहास सरकार जो है व्यवस्था फैलाने में रच दी है। ऐसा है तो कैसा इतिहास? इतिहास रची है लेकिन सरकार अव्यवस्था फैलाने में इतिहास रची है। अस्तित्व समाप्त हो जाएगा, इसी अस्तित्व को बचाने के लिए इस तरह की जो है बातें बोलते हैं। आज आबादी बढ़ गई है, 2000 बच्चे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर वही है, रहने के लिए कमरा नहीं है। रही शिक्षक की बात, तो सरकार उत्क्रमित करके जो है कई विद्यालय को माध्यमिक विद्यालय बना दी।
नमस्कार, मेरा नाम सदन जी है और आप देख रहे हैं ek news24 और हमारे साथ बातचीत करने के लिए भाजपा विधायक बीरेंद्र कुमार हैं और ये समस्तीपुर के जिला रोसड़ा विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है ek news24 पर। वर्तमान सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि बिहार इतिहास रच दिया है, दोनों पार्टी की तरफ से, राजद और जदयू की तरफ से, कि बिहार एक नया इतिहास रच दिया है सवा लाख नौकरी को लेकर। इसके ऊपर क्या रिएक्शन है आपका?
सरकार कह रही है इतिहास रच दी है, इतिहास सरकार जो है व्यवस्था फैलाने में रच दी है। और रही नौकरी की बात, तो नौकरी एक दिनचर्या है। आप अनुभव कीजिए, आज से 40 साल पीछे हम लोग लौटते हैं तो जिस समय हम लोग के विद्यालय में 900 विद्यार्थी हुआ करते थे, छात्र छात्रा, उस समय विद्यालय में बयालीस बयालीस शिक्षक होते थे। एक एक विषय में जो है 6 से 7 एक्सपर्ट हुआ करते थे। आज आबादी बढ़ गई है, 2000 बच्चे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर वही है, रहने के लिए कमरा नहीं है। किसी विद्यालय में अगर 70% बच्चों की भागीदारी हो जाती है तो वहाँ के शिक्षकों को उनको खड़ा रखने के लिए कोई जगह नहीं मिलता है। रही शिक्षक की बात, तो सरकार उत्क्रमित करके जो है कई विद्यालय को माध्यमिक विद्यालय बना दी, उच्चतर हाई स्कूल बना दी है। लेकिन आप जाएंगे तो कुछ ऐसा विद्यालय है जिसमें एक भी शिक्षक नहीं है। प्राथमिक विद्यालयों के ऊपर जो है वह मध्य विद्यालय चल रहा है। ऐसा है तो कैसा इतिहास? इतिहास रची है लेकिन सरकार अव्यवस्था फैलाने में इतिहास रची है, व्यवस्था बनाने के लिए इतिहास नहीं रची है।
जी, नवनियुक्त शिक्षकों की बहाली हुई है सवा लाख, ये एक अच्छी बातें हैं, सरकार रोजगार दी है, लेकिन क्या खोई हुई जो गरिमा बिहार की है वापस आएगा? कुछ पत्रकारों ने जब जो नवनियुक्त शिक्षक थी और थे, जब सवाल पूछा गया बिहार के गृह मंत्री कौन है, बिहार से झारखंड कब अलग हुआ था, उन्होंने जवाब नहीं दे पाया। जब स, ये सरकार फिर से उसी मंच से घोषणा की एक लाख कुछ वैकेंसी का, लेकिन ऐसे में जल्दीबाजी क्यों करना? क्या ये चुनावी स्टंट है?
अब देखिए इसको जिस रूप में लिया जाए, पहले जो है जीवन के में जो है सफलतम व्यक्ति आते थे और इस व्यवस्था को देखते थे। आज अच्छे अच्छे नौजवान जो है शिक्षा के क्षेत्र में जाने से बच रहे हैं, वह मेडिकल के क्षेत्र में चले जाते हैं, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में चले चले जाते हैं, प्रशासनिक क्षेत्र में चले जाते हैं, व्यवसायी बन जाते हैं। इन कामों से बचे हुए लोग इस क्षेत्र में आते हैं तो अंदाज कर कर सकते हैं। और जो गुणात्मक शिक्षक जो होते हैं वो सरकारी नौकरी करना नहीं चाहते हैं। आज भी बेहतर शिक्षक बिहार में ढाई से चार लाख रुपया जो है एक विषय को पढ़ाने वाले उपार्जित कर रहे हैं। तो ऐसे नौजवानों को जब तक सरकार प्राथमिकता नहीं देगी तब तक जो है आप जो सवाल हमसे पूछ रहे हैं उसका उत्तर जो है नहीं मिल पाएगा। बेहतर नौजवानों के लिए बेहतर सुविधा चाहिए, तब जा कर के विधि व्यवस्था बदलेगी। लेकिन निराश हुए व्यक्ति जो आ रहे हैं उनसे बहुत अपेक्षा नहीं की जा सकती है।
जी जी, इसको लेकर तो पूरे बिहार जो खासकर हम लोगों को भी खेद खेद है कि इस तरीके से बिहार की गृह गृह मंत्री पता नहीं है, देश के कुछ मंत्रालय का नाम पूछा गया तो वो पता पता नहीं है। ऐसे में दिक्कत है। फिर से हमें हमें नहीं लगता है कि फिर से हालांकि ऐसा नहीं है कि इसमें अच्छे शिक्षक नहीं आए आए हैं, लेकिन इतनी जल्दीबाजी क्यों करना है ऐसा करके?
उनकी संख्या बहुत कम है, क्या बहुत कम है।
जी, उनकी संख्या बहुत हाँ हाँ।
अच्छे शिक्षक हैं। आज भी हम लोग ग्रामीण परिवेश से आते हैं, विद्यालय में जाते हैं, देखते हैं जो अपनी लगनशीलता के साथ विद्यालय में अपना दायित्व निर्वहन कर रहे हैं, आज वही सम्मान उनको प्राप्त है जो वर्षों पीछे उनको सम्मान मिल रहा था।
जी।
हम लोग भी सरकारी स्कूल से पढ़े हुए हैं और आज के दिन में व्यवस्था में शामिल प्रायः लोग सरकारी स्कूल में पढ़े हुए हैं। और आज भी जो अच्छे शिक्षक हैं निष्ठापूर्वक अपनी जवाबदेही को निर्वहन करते हैं। आप विद्यालय में जा कर के देखेंगे, प्रार्थना का जो मुख्य समय होता है, जहाँ जहाँ अच्छे लोग हैं सभी लोग प्रार्थना में जो है बच्चों के साथ खड़ा होते हैं। और जहाँ शिक्षक प्रार्थना में खड़े होते हैं, पचास प्रतिशत से ऊपर बच्चों को प्रार्थना याद रहती है, प्रार्थना बोलते हैं।
2024 लोकसभा चुनाव को लेकर अमित शाह बार बार बिहार का दौरा कर रहे हैं और ये जदयू की तरफ से कहा जा रहा है वो 50 बार आ जाए, बिहार से उनका कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। और भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी का कहना है कि बिहार में भारतीय जनता पार्टी का अस्तित्व खत्म हो चुकी है, वो ना आए तो बेहतर हो।
<laughs> वो तो उनकी बात है, लेकिन अमित मान्यवर अमित शाह जी बिहार इसीलिए आ रहे हैं और बिहार ही नहीं पूरे देश का दौरा कर रहे हैं। आप आंकड़ा निकाल करके रख रख लीजिए, दुनिया के सर्वे को देख लीजिए, विगत 300 वर्षों में आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद भी इनके दौरा के कारण जो प्रदेश में और देश में शांति बनी हुई है कभी नहीं दिखाई पड़ी थी। आप अंदाज लगा सकते हैं, 370 हटाया गया, लोग कहते थे जो तिरंगा उठाने वाला भी नहीं रहेगा, और उसी प्रदेश में लाल चौक पर भी आज जो है आम जनता भी जाएंगे और तिरंगा को फहराएंगे, एक पत्थर नहीं निकल रहा है। इनके दौरा का परिणाम है। अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। इसी अस्तित्व को बचाने के लिए इस तरह की जो है बातें बोलते हैं।
आप सुन रहे थे भाजपा विधायक वीरेंद्र कुमार को। आपने इतना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। सत्ता के दावेदारों के हिस्सों से कुछ सवाल जवाब हुए, बाकी सिलसिला चलता रहेगा। अब आपकी बारी है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और देखते रहिए ek news24. मेरे सहयोगी आशुतोष सिंह के साथ मैं सदन जी पटना।